तो ये जो समय निकाला है वो इसलिए क्योंकि इससे आर्थिक लाब होगा, इसके पीछे एक वेबसाइट दिश्टिक हों था, आपको लगता है क्या? ये बिल्कुल वेबसाइट दिश्टिक हों है, इस समय इन चीज़ों के बहुत बड़ा बाजार है, लेकिन क्या सिर्फ बाजार के अधार पर हम प्राइम मिनिस्टर के आफिस के इंटिग्रिटी को सही है गलत, नहीं ये मानने के लिए त्यार होगा, इसमें सब चीज़ें हो केस की सियासत के सच के संदर में सोचा जा सकता है किस तरह की कोई मियाद यहां तैह हो सकती है, यहां तो नजाने कब की बातें कब उखार दी जाती है, इस पर मुनहसर है कि क्या उस से उस समय कोई फाइदा होता है, मनमोहन सिंग्ग, लेकिन क्या कमजोर पी-म रहे ये बात प्रदान मंत्री ये मन्मौन शिंग जो है इंडूस्तान के सब्सक्राइन मंत्री है उनके जो देख रहेक्त में जितने भी आज़त काम है सब इच्छे काम हुए 2004 में सोनिया गांधी के PM पत चुकराने के बाद लोग उनमें मदर टेरेसा से लेकर नजाने त्याग के कितने रूप देखने लगे सोनिया ने खुद इसे अंतरात्मा की आवाज कहा तो समर्थकों ने उन्हें तपस्या और त्याग की मिसाल करार दे दिया मेरा लक्ष्य प्रभान मंतित पाद दिनना हूँ मेरे सामे हमेशा सब्सक्त का कि अगर कभी ऐसी सुखी पड़ा हूँ जैसी आज कि मेरे अपनी आत्मा की आवाज के मुताबिक चलूँए आज मुरी अंपरात्मा मुश्य पहर हूँ में कि मैं दुनामरा का सब्सक्ताथ ये पड़ी पिकार करने के मना सकते हूँ लेकिन बारू के मुताबिक असल में इस कदम के पीछे कोई त्याद की भावना नहीं थी बलकि एक सियासी चाल थी पीम पद सोची समझी रणनीदी के तहट ठुकराया गया था सोनिया प्रधान मंत्री नहीं बलकि पीम से भी उपर की सोच रही थी इसलिए न सिर्फ पीमो में सोनिया के पसंदीदा अधिकारियों की तैनाती की गई बलकि सारे बड़े फैसले भी दस जनपत से होने लगे बारु ने अपनी किताब में लिखा है कि सोनिया गांधी के कहने पर पुलक चैटर जी को पीमो में शामिल किया गया पुलक पहले खुद सोनिया गांधी के सचिव के तौर पर काम कर चुके हैं और उनके बहत भरोसे मन माने जाते हैं लहाजा उन्होंने भी दस जनपत के ग्रीन सिगनल पर ही अपनी गाड़ी दोड़ाई पुलक नियमित रूप से लगभग हर रोज सोनिया गांधी से मिलकर उन्हें नीतिगत मुद्दों की जानकारी देते थे पुलक ही पीम और सोनिया के बीच नियमित संपर्ट की सबसे महतुपूर्ण कड़ी थे बारू के मताबिक मनमुहन सिंग ने इसे भी अपनी मजबूरी समझकर स्विकार कर लिया था हालाग को देखते हुए उन्होंने खुद को लगभग सरेंडर करते हुए मान लिया था कि यूपीय सरकार में केवल एक ही पावर सेंटर होगा और वो होगा दस जनपत समय के लिए हेमन तुपाद धिहाए अजय साब ये दिखाने की कोशिश किताब में की गई है कि ये उस समय त्याग बताया गया लेकिन असल भी ये त्याग नहीं था वहाँ जो लोग तैनाथ हुए पीमो में वो सोनिया के बसंद से हुए बड़े जो फैसले हुए वो सोनिया की नोडिंग के बगएर नहीं हुए और उसमें भी कुछ एक आफिसर ऐसे थे जो लगातार वहाँ क्या हो रहा है पॉलिसी लेबल पर ये सोनिया जो को बताने का काम करते थे देखिए एक बात तो बहुत साथ थी कि जब एपॉइंटमेंट हुआ था उस समय भी AICC चीफी जो चाहती थी वहीं होता था तो इसलिए right from day one कहीं ambiguity इस बात पर जरासी भी नहीं थी कि कौन आदमी वहाँ है डॉमिनेट वो कर रही है बाकी लोग नहीं कर रहे है तो ये तो known fact था हमारा दूसरा कहना है हमारा कहना था कि इंडियन elite secrecy बहुत maintain करता है ये इंडिया का ही trait है अगर 62 के war के document आज आज भी आप देखने चाहें तो आपको नहीं देखने दिया जाता है defense minister वो भी चाहता है तो वो भी नहीं देख पाता है तो अगर secrecy यहाँ पर break हो रही है और वो अच्छे के लिए break हो रही है at least आपको पता तो चल रहा है कि अंदर function क्या हो रहा है तो उसमें हर्च क्या है लेकिन एक बात यहाँ पे मुझे एक interesting बात लगी जो अरविन इठा रहे हैं कि एक तरह से cooling of period की बात कर रहा है कि वो होना चाहिए अब जो हम बात कह रहे हैं कि किसी भी इस किताब नहीं कोई भी किताब हमारा model code of conduct लागू होता है कई फिल्मे आती है आती है उन पर देन लगा दियाता है कि इस वक्त रिलीज मत कीजिए अब ये कोई भी किताब आती है जिसमें कि एक political party के प्रमुक या परदान मंतरी या कोई political party in general उसको लेकर फैजल आपको पता है कि अगर आजाए किताब कोई damaging होगी इस तरह की तो क्या ऐसा होना नहीं चाहिए कि इसको model code of conduct के दायरे में आना चाहिए ये किताब में बाद में रिलीज हो या फिर जब ये लागू हो code of conduct उससे पहले हो जाए वो तो खेर शायद मुम्किन नहीं होगा model code of conduct लेकिन जो बात अर्वीन ने कही cooling of period की इसकी बात हमेशा हुई है जो हमारे bureaucrats हैं या army officers हैं उनके लिए हमेशा ये बात हुरी कम तो किम दो साल का cooling of period before वो जाकर के election लड़े तो वैसे ही कुछ होना चाहिए जो इतने sensitive office और इस तरह की चीज़ों में रहे हैं जाहिसी बात है कि ये जो normal बात कर रहे हैं political gossip की बात कर रहे हैं उसके इलावा बहुत सारे sensitive issues होंगे national security से related matters होंगे वो सारी चीज़ों को कहीं न कहीं जो लोग है P.A.O. में मुझे नहीं पता कि बारू के इतने उसके पर यह थे लेकिन दूसरे जो लोग भी है मानने जिए कि पूला चैटर जहीं कल आकर कर किताब लिखने लगे तो साही information एकाएक मारत आजाए सब के सामने मेरे ख्याल से ये इतना मुनासिव नहीं और पूरी दुनिया में ये है कि जो classified documents है उनको declassify करने के periods ते हैं कि इतने दिन के बाए डी classify होंगे तो वैसा होना चाहिए मेरे खाया से ideally लेकिन जो बात को लेकर हम लोग सब्सक्रा कर रहे हैं कि जो कहा है बारू ने या पारक ने उसमें क्या सचाई है तो जो बात उननों ने कही है वो कोई नहीं नहीं है वो बिलकुर पब्लिक डोमें म प्राइम मिनिस्ट्रिटिव फंच्शन ही हमारा अधिकार है जाना है मतलब ये कि यह है इसी तरह की चीज़ें इसमें डिसकस होंगी जो हो रही है या इससे वाकरी फर्क भी पड़ता है और लोग इसमें कुछ नया भी रेखेंगे गिजह हमेशा बिलकट्स चैनलहा हुट है और ये जो हमेशा एक प्रिंद संवाथ होना में अनुर्शन हो होना चाहिए यहा थेसे यह इनधिक के बाद दॉक करता है इस पे हम कोई law या किसी legal framework ली बना के चल सकते हैं जहां तक films की बात कहीं आपने अलका क्योंकि उसमें sensitivity का बात होता है films में और बहुत चारे different communities को effect करने वाली sensitivities और sensibilities का सवाल होता है पर जहां तक political अपना जो domain है और खासकर parliamentary democracy का जो domain है उसमें छूट है काफी और वो अच्छा है मतलब parliamentary democracy के लिए भी अच्छा है जहां तक बात यह है कि कौन सरकार को चला रहा था अल्टिमेटली यह आता है उस पे अब बीजेपी आती है तो सब को पता है कि RSS चलाती है सरकार को तो एसमें तो को यदो के लिए है